मनोहर लाल सरकार का आखिरी सत्र, जाहिर तौर पर वो कह रहे हैं कि हमें कोई चिंता नहीं है, हम अपने मुद्दे अपने तरीके से रखेंगे, सरकार का पांच साल का रिपोर्ट कार्ड रखेंगे। लेकिन CONGRESS को लगता है कि पांच साल में विफल रहे हर मोर्चे पे सरकार को घेरने का सबसे अच्छा मौका है। जाहिर तौर पर विधानसभा चुनाव नजदीक है और वो पांच साल का रिपोर्ट कार्ड रखेंगे। उस पांच साल के रिपोर्ट कार्ड पर CONGRESS भी चाहेगी कि श्वेत पत्र के तरीके से वो भी बताएं कि HARYANA की जनता को क्या मिला, वाकई पारदर्शी नौकरी या भ्रष्टाचार भरे वो लिस्ट जिसमें घोटालों की बात आई। भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी हमारे साथ हैं। सर, ये कह रहे हैं कि हमने इतनी नौकरियां दी कि लोग लबालब हो गए और लोग कह रहे हैं कि आपसे बढ़िया सरकार ही नहीं है। और जाहिर तौर पे आपकी जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज हुई उसमें हमेशा से आरोप रहा कि सरकार हमेशा से विवादों में रही, भ्रष्टाचार के मामले में हो चाहे घोटालों के मामले में।
पहले ये बताएं कि नौकरियां हटाई कितनी। अब भी बैठे हैं, कोई ट्रांसपोर्टर बैठा है, कोई रोडवेज वाले बैठे हैं, कोई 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 से बैठे हैं, कितने हटाए हुए हैं। और <coughs> इन्होंने जो नौकरियां की पारदर्शिता की बात कही है, इनकी पोल खुल चुकी है अब। हाँ, पारदर्शिता है, करते हैं ये, लूट में पारदर्शिता है, खुली लूट, ओपन लूट मचा रखी है पूरे HARYANA में, चाहे वो घोटाले पे घोटाला, घोटाले पे घोटाला, घोटाले पे घोटाला, कितने घोटाले गिनाऊं आपका, ट्रांसपोर्ट से लेकर आपका माइनिंग, आपका मीटर खरीद, ये आपका जो अभी इसमें आया स्कॉलरशिप, बच्चों की शेड्यूल कास्ट की स्कॉलरशिप का बात है, दाल की खरीद की है, आटा बेचने लगे, आटा देने लगे, आटा आटा घोटाला है, हर घोटाले पे घोटाला। और इसके जैसे रोहतक में जो पार्किंग के उस पे जो 16 लाख रुपए का ज़मीन है वो 2 करोड़ फ्रंट दे के निन्यानवे साल के लिए दे दी। इस किस्म की लूट पारदर्शिता से लूट रहे हैं ये। 4 तारीख को तो 18 तारीख को जो महारैली हो रही है, परिवर्तन रैली जो हो रही है रोहतक में मेला ग्राउंड में, उसकी तैयारी के लिए है। और अट्ठारह इस सरकार को कैसे उखाड़ के फेंकना है, ये 18 तारीख को खुलासा किया जाएगा।
तो आपने सुना बेबाक राय में जाहिर तौर पे पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने कहा कि सदन में सरकार को हर तरीके से घेरेंगे, लेकिन जो विधानसभा चुनाव आ रहे हैं उसमें 18 तारीख को वो रणनीति तैयार करेंगे और ये तय कर देंगे कि विधानसभा चुनाव में CONGRESS की स्थिति क्या रहेगी, क्योंकि कार्यकर्ता इकट्ठे होंगे तो अपनी राय भी देंगे, बड़े नेता होंगे वो भी अपनी राय देंगे और एक नई रणनीति के साथ CONGRESS इस बार चुनावी मैदान में उतरेगी। Kumar Ramesh, R9 TV, Chandigarh.